है यहलो याइस आज क्या81 टौपिक है हैं यहमस्टिंग मसल अब हैं इसमें क्या है थीन मसल आती है एक आपकी सेमि अणर दूसी सेमी मेंबरीरन को किम्प्रितम ना मतलब इस तीनों मसल को यह होता है यह थी हैं और यह पार मेरा間ंटे न health ये आपका आपका थो अरह एक preconญ også मुसेल मों आती है देंदार पिने सब्साइए पॉस्टेरीर कंपार्टमेंट यो से नियों एक यापके आपकी Effective付 क्मणिन शोटा है पिसके मुण लोगकु अरवह कोड़् से लमकशन मलब C वो था आपका flexor compartment अब अपन देखते हैं इन सारे muscle की origin, insertion, nerve supply and action तो सबसे पहले मैं आपको hamstring muscle की कुछ characteristics बता देता हूँ तो सबसे पहले तो सारी hamstring muscle जो होती है उनका common origin रहता है वो आपका रहता है ishield tuberosity अगर आप यहां पर देखें यह है pelvis bone तो इसके अंदर ये वाला ये वाला पार्ट क्या है इसको अपन बोलते है ishield tuberosity यह अपन ने ओस्टे लॉजिय में भी लेखा था यह तो ishield tuberosity जो है इससे जितनी भी muscle origin होती है उसको अपन बोलते है hamstring muscle दूसरी चीज जो hamstring muscle जो है उसका nerve supply आपका होना चीज श्याटिक nerve से अगर हम आपको बताओं जो इसका इंटेर कंपार्टमेंट जो था ठाई का इंटेर कंपार्टमेंट है वो supply होता है आपका femoral nerve से और पुस्टेर कंपार्टमेंट आपका सपलाय होता है श्याटिक नफ्स है और मिडल कंपार्टमेंट जो कि है अड़क्टर कंपार्टमेंट वो आपका सपलाय होता है उसका common origin होना चीए वो होना चीए इसली क्या है उसका नफ्स अपला होना चीए आपका श्याटिक नफ्स है अब श्याटिक नफ्स जो है अगर आपने मेरे इसके separate वीडियो देख रखी है तो ठीक है वरना अगर आपने नहीं देखी तो मैं आपको चीए करवा देता हूं आपका क्यों से एक वर्ड़ यार्ट कर लो कि श्याटिक नफं के दो पार्ट सहते है inclu एक इसके होता हूं फो दो नफससे बनती है 2 पार्ट से और एक काऌन पेरोनी पार्ट से इन दोनों का अब बोलते है श्याटिक नफ उसके अलावा जौ this 邞 में हमस्टृ में एक्स्टिंग करवाना ऊपान के सकामन अजन अब देखें, अनलत तो अब कान लुक्त taşनी चनीth झालरी कारणा इसका निञ चनी टूब्रोसिटी है यह कुछ इस तरीके से रहती है slightly जो है oblique type के रहती है तो यह वाले साइड है आपके superior यह है inferior यह वाले साइड क्या है यह है आपका lateral side और यह है आपका medial side तो इसका यह वाला जो पिंग वाला पार्ट है यह कहा है यह आपका superior भी है लेटरल भी है तो आपन इसको बोल देते हैं सुपीरियर लेटरल पार्ट अफ इसल टूबरोसिटी बैने ग्रीन वाला पार्ट यह क्या है यह आपका इनफीरियर भी है और मीडियल भी है तो आपन इसको बोल देते हैं inferior medial part of ishial tuberosity तो आप इसको पहले ही आद कर लो कि जो इसका superior lateral part होता है उससे किसका origin होता है उससे आपको होता है semi-membronose का origin मतलब पिंक वाला part जो है वह superior lateral surface उससे origin होता है आपका semi-membronose का ये जो inferior medial part है उससे दो muscle का origin होता है एक semi-tendonose दूसरी आपकी bicep femoris muscle तो अब ही अपन सबसे पहले क्या देख रहे है semi-tendonose muscle तो इसका origin आपका हो रहा है inferior medial part of ishial tuberosity इसका insertion कहां पहोता है medial side of tibia अगर आपन देखें तो आपन को पहले से पता है कि leg में lateral side में कौन सी बोन रहती है वरिती fibula then medial में कौन सी रहती है वह है tibia तो अगर आप आप इस diagram में देख पा रहे होंगे semi-tendonose है उसका origin ishial tuberosity सो हो रहा है और insertion कहां पहो रहा है यह tibia bone है tibia bone में भी medial side तो upper medial side of tibia पहसका हो रहा है insertion तो यहां पे यही लिखा है कि semi-tendonose का origin आपका inferior medial impression of upper part of ishial tuberosity मतलब कि inferior medial में भी कहां पे upper part में ishial tuberosity से इसका origin हो रहा है और इसका insertion आपका होता है upper medial surface of tibia बेसिकले आप उसको 2D में देख लो जब आप उसको 3D में बताएंगे तो आपको score imagine हो जाएगा then nerve supply मैंने आपको बताएंगे था कि इसका common nerve supply होता है वो है shiatic nerve और shiatic nerve में भी कौन से वाले parts है tibial parts है then इसका action क्या है इसके 2 common action में बता चुका हूँ flexion of knee joint extension of hip joint उसके अलाबा यह जो है medial side में है तो यह क्या करवाएगा medial rotation of leg भी करवा देगा फिर अबन देखते हैं semi membranous अब तो semi membranous है उसका origin अगर अपन इस डियाग्राम में देखें तो इस पिंग वाला part है तो पिंग वाला part सा आपका किसका origin हो रहा है आपका origin हो रहा है semi membranous का तो पिछे जो बड़ी मसाल है वो है आपकी semi membranous मसाल तो उसका origin आपका होता है superior lateral surface से इसका insertion आपका होता है यह है medial side और यह है medial condyle जब आप टीविया पोण जब आप पढ़ते हो osteology में तो आपको उसमें बताया होगा उसकी दो condyle होती है medial और एक lateral condyle तो इसके medial condyle पे जो है आपकी semi membranous का होता है insertion तो यहाँ पे यह लिखा है कि जो semi membranous है उसका origin आपका superior lateral impression से होता है ishell tuberosity के इसका insertion आपका होगा posterior surface of medial condyle अब जहीर से बात ते है इसका insertion जो है एक तो हो रहा है आपका medial condyle पे तो हैंस्टिंग muscle का है posterior पे तो medial condyle के भी कोई सी surface posterior surface nerves apply इसकी होती ही tbl part of shatting nerves है उसका लावा इसका action क्या है इसका action जो है same है जो अपन ने इसका देखा वो ही है दो तो common हो गए common action वो ही flexion knee joint का extension hip joint then यह middle side में है तो यह medial rotation करवा रहा है then अपन देखते है bicep femoris तो bicep femoris के लिए मैं आपको अलग diagram दिखाता हूँ यह वाला diagram अब जो bicep है by का मतलब two मतलब यह तो bicep femoris जो है उसके two head होंगे अपन अपन लिम में भी देखा था एक ता bicep break आई अपन यहां पर देख रहे है bicep femoris तो bicep के जो है दो head है एक के देख रहे है long और एक के देख रहे है short तो इसका long head का origin कहां से हो रहा है वो आपका हो रहा है inferior medial surface of actual tuberosity से then इसका तो short head है इसके short head का इसका origin हो जाता है lina spra से यहां पर जो है एक lina spra आपके पाए जाती है posterior side of femur bone पर उससे इसके short head का हो जाता है origin और अगर आपन देखें इन दोनों का insertion का हो रहा है इन दोनों का insertion आपका हो रहा है head of fibula पर तो यहां पर यह लिखा है कि जो bicep femoris है उसका origin long head का कहा से हो रहा है inferior medial surface से ishter tuberculosis है short head का हो रहा है lateral lab of linea spra lina spra के भी दो lips होते हैं medial और lateral यह अपने ओस्टोलोज में पढ़ा होगा उसके भी lateral lips से इसका हो रहा है origin फिर आपन देखते हैं insertion insertion आपन ने देखा head of fibula पर इसका insertion हो रहा है denis की nerve supply जो है यह बहुत important है तो PGA में कॉशन आ जाते हैं कि long head of bicep femoris is supplied by dash nerve tbl part of shatting nerve कि common peroneal part of shatting nerve अब एक आप जो है आपने सब में पढ़ा है tbl part of shatting nerve तो आप यह कॉशन सही कर दोंगे लेकिन अगर examiner को थोड़े tricky question बनाना हुआ तो वह क्या बना देगा कि short head of bicep femoris is supplied by common peroneal nerve actually में क्या होता है कि इसका जो long head है वो supply होता है tbl part of shatting nerve अब जो hamstring मसेल है मेंने क्या बताया वो आपकी supply होती है shatting nerve से एक criteria यह है hamstring का then hamstring के दो पार्ट मेंने बताया थे एक tbl part और एक common peroneal part तो उसका जो long head है वो supply होता है tbl part of shatting nerve और short head आपको supply होता है common peroneal nerve इसलिए तो pg के exam में जो question आता है वो short head से ही आता है क्योंकि बच्चे के जमें confused हो जाते है तो इसलिए वोगर tricky question मनाता है तो आप इसको अच्छे से जात कर लेना कि short head किस से होता है common peroneal nerve से then इसका action क्या होगा सबसे पहले दो common action hamstring muscle के एक flexion करवाना दूसरा extension करवाना hip joint का उसके अलाबा इस बार यह कहा है later side में है तो यह आपके करवाएगा lateral rotation अभी semi membranos, semi tendonos middle side में थी तो वो करवा रही थी middle rotation लेकिन अभी lateral side में है तो यह करवा रहा है lateral rotation then अपन देखते है abductor magnus अभी जो abductor magnus मसल जो है इसके दो पार्ट है एक है आपका hamstring वाला पार्ट दूसरा है आपका abductor part तो उसका हैंस्टिंग वाला पार्ट जो है वो क्या कर रहा है वो आपके इशल टूब्रो सिटी से जो है एक तो origin कर रहा है इसलिए इसको अपने हैंस्टिंग में रखा दूसरा इसकी जो nerve supply है यह आपके एक hybrid muscle है अपन hybrid muscle अपकिसको कहते हैं जिनके अंदर double nerve supply हो उसको अपन कहते है hybrid muscle अगर अपन अपर लिम में देखें तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर क्या रहती है brichalis muscle वो भी क्या थी वो भी आपके एक hybrid muscle थी क्योंकि उसमें दो nerve supply हो रहा था और यहाँ पर जो adductor magnus muscle है यह आपकी एक है hybrid muscle तो यहाँ पर adductor magnus के अंदर एक होती है टीबिल पार्ट अफ शियाटिक नव और डूसरी है obturator nerve मतलब कि यह तो obturator मतलब कि जो adductor magnus जो है यह तो आपका इस्छल टूरोसिटी से इसकंदर हो रहा है origin दूसरा शियाटिक नव से भी इसका supply हो रहा है इसलिए अपन इसको अपने हैंस्ट्रिंग muscle में रख लिया तो इसका मैं आपको origin बताता हूँ इस डियाग्राम से यह क्या है यह पूरी आपकी है adductor magnus muscle और इसके उपस separate प्रेट एक short note आजाता है कि adductor magnus के origin, insertion, nerve supply लिखो university में तो अड़क्टर magnus जो है उसका origin सबसे पहले आपका होता है lower surface of itself tuberosity then यह क्या है यह आपका inferior pubic ramos then इन दोनों से इसका हो गया origin then इसका insertion जो है वो आपका lina spra के middle lips है then यह क्या है, यह है middle side middle side में यह है इसकी middle condyle, condyle के उपर epicondyle, और उस epicondyle के उपर के रहता है medial supra condyle ridge तो इसका सबसे पहले आपका होगा medial lip of lina spra then medial supra condyle ridge से उसके अलावा एक यहाँ पर tubercle रहता है, उसको आपन बोल देते है abducted tubercle तो उसका abducted tubercle इसका हो जाता है, insertion यह लिखा है कि जो adductor magnus muscle है उसका origin आपका होता है lower part of ischal tuberosity से और inferior ramos of pubis से then इसका insertion आपका होगा medial margin of gluteal tuberosity जो gluteal tuberosity है उसके भी medial margin से उसके लावा linear spra से then medial supra condyle line से line बोल लो यह रिज बोल लो उसके लावा एक abducted tubercle से then nerve supply मैंने आपको बताया है कि यह hybrid muscle है तो इसका एक nerve होगा tbl part of sciatic nerve से दूसरा obturator nerve से then इसका action तो इसका एक action जो है वो है extension करवाना मतलब कि जो इसका hamstring वाला जो part होता है adductor magnus का वो आपको करवाता है hip joint का extension और इसका जो abductor वाला part होता है वो आपको side से क्या करवाएगा abduction आपको करवाएगा ठाई का तो पूरा का पूरा मैंने आपको hamstring muscle बता दिया अब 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 इसको एक बात 3D मोर देख लेते हैं तो अब आप यहाँ पर देख रहे होंगे कि semi tendonors को origin कहाँ सो रहा है तो आपको हो रहा है इस चिल tuberosity से उसमें भी कहाँ से उसके भी inferior medial surface से इसका हो रहा है origin देन इसका insertion मैंने आपको बताया था medial side of tibia से यह क्या है tibia bone उसके भी कहाँ पर medial side से इसका हो रहा है insertion तो मैंने आपको इसका बता दिया देन इस muscle को अपन करते हैं hide तो फिर आपन देखते हैं semi membranous अब semi membranous को origin कहाँ सो रहा है superior यह क्या है superior lateral surface of itchal tuberosity और इसका insertion मैंने आपको कहाँ बताया था आपको बताया था medial condyle अब मैं इसको separate करूँ tibia bone के तो tibia bone है देनी tibia bone में यह है इसकी medial condyle और यह है इसकी lateral condyle अब इसकी medial condyle में posterior वाला surface जो है उसमें आप देख रहे होंगे यह आपकी muscle का हो रहा है insertion semi membranous का तो इसको अबन कर देते हैं hide then फिर आपन देखते हैं bicep femoris cia वाली muscle bicep का मतलब दो origin तो इसका एक origin आपका हो रहा है inferior medial surface of hl tuberculosis है long head का then short head जो है उसका और जो निहास हो रहा है later labor lina esperas है और इसका insertion आपका हो जाता है आपका fibula के head पे यह आपका हो गया bicep femoris then यह आखरी muscle जो खी है abductor manganus muscle तो इसका origin आपन कहां से लेते हैं सबसे पहले इचल टूबर सिटी के lower part से then inferior pubic rameis है इसका हो रहा है origin और इसका insertion आपका हो रहा है medial lip of lina esperas है then medial suprapondyla wrist से then इसकी एक tendon आपकी जाएगी यहाँ पर tubercle हो रहता है उसको बोलते हैं abductor hair tusk और यह क्या बहुत important होता है मैंने आप अगर आपने मेरी femoral triangle की वीडियो देखी है तो उसमें आपको पता रहेगा कि यहां से femoral artery वागएरा जो है पास होती है मतलब क्या रहता है femoral artery उपर से इहर से आती है then आपके medial में medial downward pass करती है then abductor magnus के इस ear tusk opening से होते हुए वह आपके posterior side में आ जाती है तो इस सारी मसल को मैंने आपको 3D में भी एक बार बता दिया तो अब अपन देखते हैं अगर शॉर्ट नोट में आता है university में तो उसको किस तरीके से लिखके आना है तो मैंने आपको अपरले में भी बताया था सारी मसल को आप लिखोंगे चार headings में एक origin में एक insertion में एक nerve supply में और action में और जितना भी मैंने आपको बताया है ये एक short note में university के लिए बहुत ज़्यादा sufficient amount है आप लिख दोना hamstring muscle की heading आपको नहीं लिखना है जितना जादा हो से के साफ साफ लिखो पॉइंट में लिखो heading डाल के लिखो उसका examiner को बहुत इज़ी परता है आपके हंसे अगरा देखने में और फिर क्या है वो आपको जादा नंबर भी दे सकता है तो पहले आप हैंस्टिंग muscle डाले heading आप इसके तीन क्राइटीरिय के पॉइंट रखें कि सबका ओरिजन होना ची इस्चल टूबरो सीटी से nerve supply जहें टीबल पार्ट ऑफ शैटिंग nerve से इनका एक कॉमन फंशन भी लिख देना तो एक याप ज्यादा मांक्स के लिए यह वरे डागराम बना देना बैसिक लगने शॉर्ट नट में आता है ना तो पूरा कॉशन लिखने के बाद यह आप डागराम बिल्कुल बना देना अबर आपके मेरे इस वीडियो से पूरे concept लियर हुए हो तो आप इज हर YouTube चैनल को सब्क्राइब कर लो कि इसमें आपके पूरे के पूरे लोवर लिम की वीडियो लाने वाला हूं आप मेरे चैनल की प्ले लिस्ट में जा सकते हैं मैंने पूरे अपर लिम की भी इसमें वीडियो मैंने अपलोड करके रखी हैं